Hello dear students, welcome back to our channel once again. तो जैसे कि हमने प्रीवियस सेशन में biotechnology का फर्स्ट पार्ट अपलोड कर दिया है, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है मैं उसको डिटेल में एक्सप्लेन कर रही हूँ और जो एक्स्ट्रा टॉपिक्स हैं उनका ओवरव्यू देकर मैं ये चैप्टर इस वीडियो में ख़त्म करने की कोशिश करूँगी। जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पार्ट है वो मैं आपको बताते जा रही हूँ। आपको पीसीआर रिएक्शन अच्छे से करना है, पीसीआर के ऊपर आपको शॉर्ट नोट आ सकता है या उसका पाथवे पूछा जा सकता है। रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स का शॉर्ट नोट अच्छे से आपको आना चाहिए और रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से रिलेटेड एमसीक्यू जैसे टाइप टू रेस्ट्रिक्शन एंजाइम सबसे ज़्यादा यूज होता है आरडीएनए टेक्नोलॉजी में। फिर उसका वो टेबल आपको याद रखना है, एग्जाम्पल्स कौन से एंजाइम से कौन सा एंड मिलता है, blunt end, sticky end, recognition sequences क्या होते हैं वो आपको अच्छे से याद होने चाहिए। और उसके बाद अब आज हम देख रहे हैं क्लोनिंग वेक्टर्स के बारे में, फिर इसके बाद हम देखेंगे कॉम्पिटेंट होस्ट और पूरा का पूरा आरडीएनए टेक्नोलॉजी कैसे होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसके ऊपर डेफिनेटली आपको क्वेश्चन आएगा तो इसको बिल्कुल भी स्किप मत करना। इसके आगे का जो पार्ट है जहां पर एप्लीकेशन ऑफ biotechnology दिया गया है तो वो पार्ट आप थोड़ा सा स्किप कर सकते हो या उसको आप सिर्फ रीड कर सकते हो, तो इतना ज्यादा मैटर नहीं करेगा। उसमें से अगर कुछ क्वेश्चन आए तो आप आराम से उसमें खुद से लिख भी सकते हो, रीड कर लेना, it will be more than sufficient. लेकिन ये स्टार्टिंग के पांच कॉन्सेप्ट बिल्कुल भी स्किप मत करना, ओके। तो चलिए अब समझते हैं क्लोनिंग वेक्टर के बारे में। क्लोनिंग वेक्टर मतलब क्या होता है? क्लोनिंग मतलब कॉपी बनाना। क्लोनिंग मतलब क्या होता है? किसी भी जीन की या किसी भी चीज की कॉपी बनाना, ओके। और वेक्टर मतलब क्या होता है? वेक्टर यानी कि व्हीकल मॉलिक्यूल। वेक्टर मतलब क्या होता है? Vehicle molecule. मैं आपको बार बार बता रही हूँ, आरडीएनए टेक्नोलॉजी में हम क्या करते हैं, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी में एक ऑर्गेनिज्म का डीएनए का कोई जीन हम दूसरे ऑर्गेनिज्म में इंसर्ट करते हैं। मतलब समझो यहाँ का कोई जीन है, ये मैं दूसरे कलर से ड्रॉ करती हूँ, समझो कि यहाँ पे कोई पर्टिकुलर जीन है, मुझे ये जीन दूसरे ऑर्गेनिज्म में डालना है, ठीक है। तो लेकिन मैं डायरेक्ट एक डीएनए एक डीएनए का जीन उठा के दूसरे डीएनए में नहीं डाल सकती, बीच में मुझे वेक्टर मॉलिक्यूल की जरूरत पड़ेगी। किसकी जरूरत पड़ेगी? वेक्टर मॉलिक्यूल की जरूरत पड़ेगी। तो ये जो we for vector है, ये वेक्टर मॉलिक्यूल बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। वेक्टर को हम बोलते हैं व्हीकल डीएनए। तो देखिए यहाँ पे क्या बताया गया है, vectors are DNA molecules that carry a foreign DNA segment and replicate inside the host cell. ये ऐसे मॉलिक्यूल्स होते हैं जो होस्ट के अंदर जाने के बाद उनके अंदर रेप्लिकेट होते हैं, ओके। यानी ये वेक्टर मॉलिक्यूल को आप अपना डिजायर्ड डीएनए सेगमेंट दे देते हो, vector molecule desired DNA segment ले लेता है और फिर वो होस्ट के अंदर जाने के बाद होस्ट को वो डीएनए दे देता है और उसी के अंदर रेप्लिकेशन करता है। मतलब it is like a postman, उसने आपने चिट्ठी दी और पोस्टमैन ने चिट्ठी आपके फ्रेंड तक पहुंचाई। तो वेक्टर मॉलिक्यूल ऐसा ही कर रहा है। यहाँ पर चिट्ठी मतलब आपका जीन, एक ऑर्गेनिज्म का जीन दूसरे ऑर्गेनिज्म के अंदर आपको अगर डालना है तो उसके लिए आपको वेक्टर मॉलिक्यूल की जरूरत पड़ती है। वेक्टर्स में भी प्लास्मिड्स, अब देखो यहाँ पे जो टॉपिक दिया गया आपको, आपको एग्जाम्पल्स आ सकते हैं।
मोस्ट आस्क्ड क्वेश्चन कौन सा हो सकता है, frequently asked question, examples of vectors. तो वेक्टर्स के एग्जाम्पल आपको तीन याद रखने हैं, प्लास्मिड्स, बैक्टीरियोफाजेस एंड कॉस्मिड। और एक और याद रख लो, याक, याक यानी कि यीस्ट आर्टिफिशियल क्रोमोसोम या बाक यानी बैक्टीरियल आर्टिफिशियल क्रोमोसोम आप याद रख सकते हो। तो सिंपल सिंपल एग्जाम्पल्स याद रखो क्योंकि डेफिनेटली एग्जाम्पल पूछा जाता है, give examples of cloning vectors. तो प्लास्मिड्स तो आपको याद रखना ही है। बैक्टीरियोफाज के आगे दो टाइप्स दिए गए हैं, M thirteen and lambda virus और कॉस्मिड वेक्टर, ये भी आपको याद रखना है। कभी-कभी ऐसा क्वेश्चन भी आता है, give two examples of bacteriophage cloning vector, तो उसमें आप एम थर्टीन और लैम्डा वायरस लिख सकते हो। या अगर आपको पूछा give two examples of plasmid cloning vector, तो ये देखो आगे आपको प्लास्मिड के टाइप्स भी बताए गए हैं। प्लास्मिड क्लोनिंग वेक्टर के टाइप्स कौन से हमको यहाँ पे बताए गए हैं, P B R three two two, P U C, T I plasmid etcetera etcetera. तो आपको वेक्टर के नाम और उनके एग्जाम्पल्स, वेक्टर के नाम और उनके एग्जाम्पल्स याद रखने हैं, ये लर्न करना पड़ेगा, इसका कोई ऑप्शन नहीं है। ओके, तो यहाँ पे देखो आपको अलग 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 बताया गया है वेक्टर्स के बारे में, you can learn this. Most commonly used vectors, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, this is very important. सबसे ज्यादा कॉमनली यूज्ड वेक्टर्स कौन से हैं, P B R three two two, P U C and T I plasmid, and bacteriophages lambda phage, इधर फेज आएगा, जी आएगा, lambda phage and M thirteen phage. Phage का मतलब वायरस होता है। तो plasmids and bacteriophages are most commonly used vectors. अगर आपको एग्जाम में आया give two examples of most commonly used vectors, तो आप लिख दोगे प्लास्मिड एंड बैक्टीरियोफाज। अगर आपको पूछा कि give two example of plasmid vector, तो आप लिखोगे P B R three two two and P U C या टी आई प्लास्मिड। ओके, तो ये था वेक्टर का जनरल इंट्रोडक्शन। अब देखो वेक्टर की कैटेगरी, कैरेक्टरिस्टिक्स हमको क्या बताई गई हैं। एक अच्छा वेक्टर वो होता है जो खुद रेप्लिकेट कर सके, सेल्फ रेप्लिकेटिंग होना चाहिए। तो a good vector should have the ability of independent replication so that as the vector replicates and large number of copies of the DNA insert will be formed. मतलब क्या बोला गया है, समझो आपने ऐसा कोई मॉलिक्यूल लिया, समझो आपका एक मॉलिक्यूल है, इस मॉलिक्यूल का ऐसा कोई एक ऑर्गेनिज्म है एक्स, इसका आपने जीन निकाला, ठीक है, और ये आपका वेक्टर मॉलिक्यूल है, रुको मैं दूसरे कलर से बनाती हूँ, ये अपना वेक्टर मॉलिक्यूल है। इस वेक्टर मॉलिक्यूल में आपने अपना डिजायर्ड जीन डाल दिया, यहाँ पे आपने अपना जीन ऐड कर दिया है, और अब इस वेक्टर मॉलिक्यूल को आप दूसरे ऑर्गेनिज्म के अंदर डाल रहे हो। किसके अंदर डाल रहे हो? दूसरे ऑर्गेनिज्म के अंदर डाल रहे हो। ये है आपका ऑर्गेनिज्म वाई, ठीक है। तो अब इस वेक्टर को आप इस ऑर्गेनिज्म के अंदर इंसर्ट कर दोगे, इस वेक्टर को आप क्या कर दोगे, दूसरे वाले ऑर्गेनिज्म के अंदर इंसर्ट कर दोगे। तो आपको क्या देखने को मिलेगा, यहाँ पे ये आपका वेक्टर आ गया है, ओके, और इस वेक्टर के साथ क्या आया है, जो डिजायर्ड जीन आपको चाहिए था वो डिजायर्ड जीन इसके साथ आया है। मतलब इस ऑर्गेनिज्म का खुद का डीएनए ऑलरेडी प्रेजेंट है इसके पास, लेकिन वेक्टर अपने साथ दूसरे ऑर्गेनिज्म का डीएनए भी लेकर आया है। अब इस ऑर्गेनिज्म का जब रेप्लिकेशन होगा, इस ऑर्गेनिज्म का जब रेप्लिकेशन होगा तो हमको क्या देखने को मिलेगा, इसकी जो प्रोजेनी होगी वो प्रोजेनी हमको कैसे देखने को मिलेगी, इनका बाहर का एक्सटर्नल स्ट्रक्चर सेम होगा, ये भी वाई ये भी वाई, और इनका इंटरनल स्ट्रक्चर में हमको क्या देखने को मिलेगा, इनका खुद का डीएनए तो रेप्लिकेट हुआ ही हुआ है। अगर वेक्टर अच्छा हुआ, अगर वेक्टर अच्छा हुआ तो हमको क्या देखने को मिलेगा कि वेक्टर भी रेप्लिकेट हो रहा है। हमको क्या देखने को मिलेगा कि कंटिन्यू वेक्टर भी रेप्लिकेट हो रहा है और वेक्टर के साथ साथ आपका जो डिजायर्ड जीन सेगमेंट था वो डिजायर्ड जीन सेगमेंट भी रेप्लिकेट हुआ है। इसीलिए यहाँ पर हमको क्या बोला गया है, a good vector should be self replicating, मतलब उसको खुद का इंडिपेंडेंट रेप्लिकेशन करने की कैपेसिटी होनी चाहिए। जैसे नॉर्मल मैमेलियन डीएनए कैसा, आ, उसको बहुत सारे एंजाइम्स और बहुत सारे सेल्स की जरूरत पड़ती है रेप्लिकेशन करने के लिए, ऐसा वेक्टर के साथ नहीं होना चाहिए। Vector must be self replicating, उसको खुद का रेप्लिकेशन करने आना चाहिए। And large number of copies of the DNA will be formed. तो आपका जो डिजायर्ड वेक्टर है, ये जो डिजायर्ड जीन आपने डाला है दूसरे ऑर्गेनिज्म का डीएनए लेकर आपने न्यू ऑर्गेनिज्म में जो डाला है, जितनी ज्यादा कॉपीज आपको मिलेंगी उतना नया प्रोडक्ट फॉर्म होगा। देखो ये ऑर्गेनिज्म समझो बहुत ज्यादा विटामिन प्रोडक्शन करता था, तो अब इसका विटामिन वाला जीन मैंने अपने न्यू ऑर्गेनिज्म में डाल दिया, तो इस ऑर्गेनिज्म में भी अब ज्यादा विटामिन बनने लगेगा क्योंकि इसके पास भी विटामिन वाली जीन आ गई है। तो ये होता है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी, आपका डिजायर्ड प्रोडक्ट आपको मिलने लग जाता है। Okay, so vector should be able to easily introduce into the host cell. This is second point कि कोई भी वेक्टर इतना डिफिकल्ट नहीं होना चाहिए कि उसको आप होस्ट के अंदर डाल ही नहीं पा रहे हो। मतलब ये वेक्टर जब इस होस्ट में जाएगा तो ये वेक्टर फ्लेक्सिबल होना चाहिए। मतलब कुछ लोग होते हैं ना, आपके घर पे जब मेहमान आते हैं तो उनके बहुत नखरे होते हैं, हम सिर्फ यही खाएंगे, हम सिर्फ यही पेस्ट यूज करेंगे, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो ऐसा नखरा नहीं दिखाना चाहिए वेक्टर ने। वेक्टर का इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक क्या होता है, it should be easily introducible into the host, वो आराम से होस्ट के अंदर चला जाना चाहिए। तो इस होस्ट को हम बोलते हैं कॉम्पिटेंट होस्ट। इस होस्ट को हम क्या बोलते हैं, कॉम्पिटेंट होस्ट, जिसके अंदर आप वेक्टर मॉलिक्यूल डालने वाले हो। और आगे देखो क्या बताया गया है, a vector should have marker genes for antibiotic resistance, it must contain unique cleavage site etcetera etcetera, and the marker genes for restriction enzyme. मतलब क्या बोला गया है, हर एक वेक्टर के पास एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस कैपेसिटी होना चाहिए। क्या होना चाहिए, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस कैपेसिटी होना चाहिए। क्यों होना चाहिए एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस कैपेसिटी? समझो मैं आपको एक ड्रॉ करके बताती हूँ।
समझो ऐसा कोई वेक्टर मॉलिक्यूल है, ये वेक्टर मॉलिक्यूल है और यहाँ पे आपका डिजायर्ड जीन है। बार बार कलर चेंज नहीं करूंगी नहीं तो टाइम लगेगा। तो समझो ये वेक्टर मॉलिक्यूल जब किसी ऑर्गेनिज्म के अंदर जा रहा है, जब किसी न्यू ऑर्गेनिज्म के अंदर जा रहा है, इस ऑर्गेनिज्म के पास खुद का डीएनए है और इसके पास खुद के एंजाइम्स हैं और इसके पास खुद के सेल्स हैं। जब ये वेक्टर इस ऑर्गेनिज्म के अंदर आएगा तो हमारे सेल्स को क्या लगेगा कि बाहर से कोई एंटीजन आया है। हमारे सेल्स को क्या लगेगा कि बाहर से कोई एंटीजन आ गया है। तो ये सेल्स क्या करेंगे, इम्यून रिस्पॉन्स दिखाना स्टार्ट कर देंगे। क्या कर देंगे, इम्यून रिस्पॉन्स दिखाना स्टार्ट कर देंगे और एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करने लग जाएंगे। क्या प्रोड्यूस करने लग जाएंगे, एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करने लग जाएंगे। तो हमारे वेक्टर को पहले से ये तैयारी करके रखनी होती है कि उसके आसपास एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस कैपेसिटी होना चाहिए। क्या होना चाहिए, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस कैपेसिटी, यानी कि ये एंटीबायोटिक एंटीबॉडीज का उसके ऊपर कोई असर नहीं होना चाहिए। ये एक अच्छे वेक्टर की क्वालिटी होती है। तो रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी करते वक्त, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी करते समय ऐसे ही वेक्टर चुने जाते हैं जिनके पास नेचुरली एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस कैपेसिटी है, और जिन वेक्टर्स के पास नेचुरल एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस नहीं होता है तो उन वेक्टर्स के ऊपर आर्टिफिशियली एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस दिया जाता है, ताकि जब ये वेक्टर आप न्यू ऑर्गेनिज्म में डालो तो उस न्यू ऑर्गेनिज्म में जाने के बाद इस वेक्टर के ऊपर कोई भी एंटीबॉडी का असर ना हो। अब आप सोच रहे होगे मैम इतना वेक्टर वेक्टर कर रहे हैं, ये वेक्टर मॉलिक्यूल मिलता कहाँ से है? तो मेरे प्यारे बच्चों, ये वेक्टर मॉलिक्यूल भी हमको बैक्टीरिया से ही मिलता है। ओके, बैक्टीरिया से जैसे हमने रेस्ट्रिक्शन एंजाइम बनाया था, ठीक उसी तरीके से सेम बैक्टीरिया से या अलग बैक्टीरिया से हमको वेक्टर मॉलिक्यूल भी मिलते हैं। देखो बैक्टीरियोफाज तो एक टाइप का वायरस है जो बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करता है, तो बैक्टीरियोफाज को भी आप वेक्टर के जैसा यूज कर सकते हो। या हर एक बैक्टीरिया में कुछ ऐसे स्पेसिफिक बैक्टीरिया होते हैं जिनके अंदर प्लास्मिड वेक्टर प्रेजेंट होता है। अब प्लास्मिड मतलब क्या, देखो मैं इधर पे लिख रही हूँ, प्लास्मिड मतलब क्या होता है? Plasmid is nothing but extra double stranded, एक मिनट, हाँ, सर्क्यू double stranded circular chromosomal DNA. Plasmid मतलब क्या होता है? And it is self replicating, it is self replicating. ये प्लास्मिड का डेफिनेशन है या प्लास्मिड की कैरेक्टरिस्टिक्स है। हर एक बैक्टीरिया में, हर एक बैक्टीरिया नहीं बोल सकते, मोस्ट ऑफ the bacteria में उनका खुद का डीएनए होता है। डीएनए के अलावा उन बैक्टीरिया में एक एक्स्ट्रा डीएनए मॉलिक्यूल होता है जिसको हम बोलते हैं प्लास्मिड, जिसको हम क्या बोलते हैं, प्लास्मिड। ये प्लास्मिड सेम डीएनए जैसा होता है लेकिन एग्जैक्ट डीएनए नहीं होता है, डीएनए की कॉपी होती है। ये प्लास्मिड मॉलिक्यूल सेल्फ रेप्लिकेटिंग होता है, मतलब जब जब ये बैक्टीरिया रिप्रोड्यूस करेगा और इस बैक्टीरिया के हमको ऑफस्प्रिंग्स मिलेंगे, तब तक ये डीएनए तो रेप्लिकेट होता ही है, साथ ही साथ हमको हर बार प्लास्मिड वेक्टर भी आगे आगे जाता हुआ दिखाई देगा। तो ये जो प्लास्मिड वेक्टर होता है ये सेल्फ रेप्लिकेटिंग होता है, मतलब जब जब बैक्टीरिया रिप्रोड्यूस करता है प्लास्मिड वेक्टर उसके साथ साथ खुद को भी रिप्रोड्यूस करते जाता है। So this is the characteristic which is important for every vector, self replicating. तो प्लास्मिड वेक्टर हमको कहां से मिला? बैक्टीरिया से मिला। ओके, ऐसे अलग अलग बैक्टीरिया से अलग अलग वेक्टर्स मिलते हैं। ऑल राइट, तो अब पीछे चलते हैं। देखो पीछे हमको क्या बताया गया है, a good vector should have antibiotic resistance, it should have a cleavage site जहां पे रेस्ट्रिक्शन एंजाइम उसको जाके काट सके। देखो यहाँ पे हम क्या पढ़ रहे थे, रुको मैं इंक का कलर चेंज करती हूँ। हाँ देखो इधर पे हम क्या समझने की कोशिश कर रहे थे, आपका जो डिजायर्ड ऑर्गेनिज्म है उसमें से आपने जीन लिया। कैसे लिया ये जीन? रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से कट किया। आपने अपने डीएनए सैंपल को रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से कट किया और उस डीएनए को वेक्टर में इंजेक्ट किया। वेक्टर मॉलिक्यूल पहले कंप्लीट होता है, तुम वेक्टर मॉलिक्यूल को इधर से इधर कट करोगे तो तुमको ऐसा वेक्टर देखने को मिलेगा। ये अपना वेक्टर है। वेक्टर का जब एक पार्ट तुमने कट किया तो तुम्हारा डिजायर्ड जीन इधर पे रखने के लिए जगह बनेगी और तब जाके तुम अपना डिजायर्ड जीन यहाँ पे रख पाओगे। तो वेक्टर को भी काटने के लिए रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स की जरूरत पड़ती है। देखो सिंपल सा एग्जांपल देती हूँ, समझो कि ये एक टाइप का बॉक्स है। अब इस बॉक्स में अगर तुमको कोई चीज रखनी है तो पहले इस बॉक्स में जगह बनानी पड़ेगी। ठीक उसी तरीके से वेक्टर मॉलिक्यूल ऐसा सर्कुलर होता है। अगर इस वेक्टर मॉलिक्यूल में तुमको बाहर से कोई जीन ऐड करना है तो पहले तुमको उस वेक्टर मॉलिक्यूल का कुछ पार्ट कट करना पड़ेगा और वो पार्ट हम सेम रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से कट करते हैं। जिस रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से आपने डीएनए कट किया होगा उसी रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से आपके वेक्टर को भी कट करेंगे। मतलब देखो मैं क्या बोलने की कोशिश कर रही हूँ, ये डायग्राम देखो इधर पे, ये देखो ये आपका डोनर डीएनए है। इस डोनर डीएनए में से आप, मतलब ये आपका डोनर सेल है, इस डोनर सेल में से आप डीएनए सैंपल निकालते हो, डीएनए सैंपल में से आप अपना टारगेट डीएनए कट करते हो। टारगेट डीएनए कट करने के लिए आपने जो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम यूज की है, सेम रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से आप अपने वेक्टर को भी कट करते हो। तो इधर देखो, इधर खाली जगह बन गई, तो अब ये डीएनए सैंपल वेक्टर के जगह पे आ जाएगा और हमको ऐसा देखने को मिलेगा वेक्टर। तो इसको हम बोलते हैं रिकॉम्बिनेंट डीएनए, यानी वेक्टर और आपका ऑर्गेनिज्म का डीएनए दो अलग अलग डीएनए एक साथ मिक्स हो गए, इसको आप क्या बोलते हैं, रिकॉम्बिनेंट डीएनए। ये आपके वेक्टर का डीएनए है, मतलब वेक्टर है, और ये आपका डिजायर्ड जीन है। तो दोनों को सेम रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से कट करना जरूरी है, क्योंकि अगर एक रेस्ट्रिक्शन एंजाइम जो तुमने डीएनए के लिए यूज की, अगर इस रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से आपको ब्लंट एंड मिला, मतलब ऐसा डीएनए अगर देखने को मिला ब्लंट एंड वाला, और दूसरे एंजाइम से, दूसरा एंजाइम जो आपने यूज किया, समझो वेक्टर के लिए आपने जो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम यूज किया है, अगर इस रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से आपको स्टिकी एंड्स मिले तो ये दोनों आपस में कंबाइन नहीं होंगे। और इसीलिए समझो ये आपका वेक्टर है, ये आपका क्या है, ये आपका वेक्टर है, ओके।
इसके तो इसको जिस रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से आप कट करोगे, समझो आप इसको कट कर रहे हो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम वन से या रेस्ट्रिक्शन एंजाइम टू से, टाइप टू से, और डीएनए को भी आपने रेस्ट्रिक्शन एंजाइम टाइप टू से कट किया है, तो दोनों का एंड्स कंपैटिबल होगा और दोनों को आपस में चिपकाने में अच्छे से हेल्प होगी। देखो एक सिंपल एग्जांपल देती हूँ, जब आप लोग प्रोजेक्ट बनाते हो तो आप स्ट्रेट सीजर से पेपर को जब कट करते हो तो आपको ऐसा सिंपल कट मिलता है। तो दो अलग अलग पेपर को जब आप चिपकाओगे तो वो लेवल में चिपकेंगे। लेकिन समझो एक पेपर को आपने डिजाइनर सीजर से कट किया और एक पेपर को आपने स्ट्रेट सीजर से कट किया तो आपको दो अलग अलग पेपर मिलेंगे और अब इनको चिपकाना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा। तो इसीलिए जो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम आप डीएनए के लिए यूज करते हो वही रेस्ट्रिक्शन एंजाइम आपको वेक्टर के लिए भी यूज करना है। इसको अच्छे से समझ लो। ओके, अब देखो आगे क्या बताया गया है हमको, कहाँ गया, हाँ तो इधर देखो क्या बताया जा रहा है, it should have at least suitable control elements like promoter. अच्छा, तो ये वेक्टर का एक्स्ट्रा कैरेक्टरिस्टिक्स है। इधर देखो क्या बोला गया है, the plasmids obtained naturally do not possess all the characteristics. जो प्लास्मिड वेक्टर नेचुरली होते हैं उनके पास सब कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं होती है, इसीलिए उनके ऊपर हम एक्स्ट्रा कैरेक्टरिस्टिक्स इंसर्ट करते हैं, जैसे एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस वाला पार्ट। ये इतने पार्ट को दो बार देख लो, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। सबसे ज्यादा कौन सा वेक्टर यूज होता है, P B R three two two is the most widely used vector in R D N A technology in plants. अब आगे देखो हमको प्लास्मिड वेक्टर के बारे में बताया गया। Plasmid vector most commonly used है इन रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी, और स्पेशली जो ई कोलाई सेल के अंदर रेप्लिकेट होते हैं वो प्लास्मिड वेक्टर हम यूज करते हैं। ओके, मतलब जो ई कोलाई के अंदर आसानी से रेप्लिकेट हो सके। आप सोच रहे होगे कि साइंटिस्ट लोग बार बार ई कोलाई सेल ही क्यों यूज करते हैं, क्योंकि ई कोलाई सेल सिर्फ और सिर्फ 20 मिनट के अंदर रिप्रोडक्शन दिखाता है। कितने मिनट के अंदर? 20 मिनट्स के अंदर आपको ई कोलाई सेल्स के डॉटर सेल्स देखने को मिलेंगे। मतलब एक सेल से दो सेल बनने में सिर्फ कितना टाइम लगता है? 20 मिनट्स। तो साइंटिस्ट को सालों साल रुकने की जरूरत नहीं है कि कब रिप्रोडक्शन होगा, कब ऑफस्प्रिंग सेल्स बनेंगे और कब हम अपना ऑब्जर्वेशन करेंगे। 20 मिनट के अंदर साइंटिस्ट को रिजल्ट पता चल जाता है। इसीलिए हर एक साइंटिस्ट ज्यादातर ई कोलाई सेल्स यूज करते हैं। और दूसरा रीजन ये है कि ई कोलाई सेल्स का जीन या उसका जो जीनोम है और ह्यूमन जीनोम 95% मैच करता है, इसीलिए ई कोलाई सेल्स यूज किए जाते हैं मोस्ट ऑफ the experiments के लिए। अब आगे देखो क्या बताया गया है, प्लांट्स के अंदर कौन सा वेक्टर यूज होता है, आपको सिर्फ इसका नाम याद रखना है, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेशियंस। ये एक टाइप का बैक्टीरिया है, ये एक ऐसा बैक्टीरिया है एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेशियंस, ये एक ऐसा बैक्टीरिया है, हाँ ये एक ऐसा बैक्टीरिया है जिसमें से एक स्पेशल टाइप का प्लास्मिड मिलता है, that is TI plasmid. कौन सा प्लास्मिड मिलता है इस बैक्टीरिया में से? TI plasmid. TI plasmid का फुल फॉर्म क्या है? Tumour inducing plasmid. TI plasmid का फुल फॉर्म क्या है? Tumour inducing plasmid. मतलब इस प्लास्मिड की वजह से देखो ये बैक्टीरिया कहाँ प्रेजेंट रहता है? सॉइल में प्रेजेंट रहता है। This bacterium is found in the soil. और ये क्या करता है, ये ये बैक्टीरिया जो है इसके अंदर जो टीआई प्लास्मिड प्रेजेंट है ना, इस प्लास्मिड के वजह से प्लांट के ऊपर ऐसे आ, ट्यूमर बनने लग जाता है, गॉल लाइक डिजीजेस हो जाता है। क्या हो जाता है? ट्यूमर्स फॉर्म हो जाते हैं। मतलब समझो आपके प्लांट की ये रूट है और अचानक से इस रूट में आपको यहाँ पे ट्यूमर दिखने लगेंगे, तो ये ट्यूमर प्लांट के लिए अच्छा नहीं होता है। तो ये प्लास्मिड जो है ये ट्यूमर फॉर्मेशन करता है। अगर इस प्लास्मिड का ट्यूमर वाला जीन हम निकाल दें, इस प्लास्मिड का ट्यूमर वाला जीन हम निकाल दें, तो ये बहुत अच्छा वेक्टर का काम करेगा। वेक्टर मतलब क्या होता है? एक मॉलिक्यूल का डीएनए लेके दूसरे मॉलिक्यूल के अंदर जाके रिप्रोडक्शन करना। तो ये रिप्रोडक्शन बहुत अच्छे से करता है, बस इसमें एक ही खराबी है कि इसके अंदर ट्यूमर वाला जीन है। तो साइंटिस्ट ने क्या किया, उन्होंने ये ट्यूमर वाला जीन निकाल दिया, तो उसके बाद ये वेक्टर यूजफुल हो गया। तो प्लांट्स में कौन सा वेक्टर यूज होता है? एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस का टीआई प्लास्मिड वेक्टर। और उसके बाद नेक्स्ट टूल आपका आता है कॉम्पिटेंट होस्ट। कॉम्पिटेंट होस्ट मतलब क्या होता है? जो वेक्टर मॉलिक्यूल के साथ आप अपना डिजायर्ड जीन ऐड करने वाले हो, उस वेक्टर को आप जिस ऑर्गेनिज्म में रिप्रोड्यूस करने के लिए डालोगे उस होस्ट को हम बोलते हैं कॉम्पिटेंट होस्ट। यानी कि जिस ऑर्गेनिज्म में आपको जेनेटिक कैरेक्टर्स चेंज करने थे उस ऑर्गेनिज्म को हम बोलते हैं कॉम्पिटेंट होस्ट। और ज्यादातर ई कोलाई सेल यूज किया जाता है ट्रांसफॉर्मेशन करने के लिए इन रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। मतलब ज्यादातर होस्ट कौन सा यूज होता है? ई कोलाई। और दूसरे एग्जाम्पल्स कौन से हैं? Bacillus, Haemophilus, Helicobacter pylori, etcetera etcetera. तो I hope आपको इतना समझ में आया होगा। प्लीज इस इतने पार्ट को दो बार रिपीट करके देखो, टाइम ज्यादा नहीं है इसलिए मैं रिपीट नहीं कर सकती। अब हम बढ़ते हैं आगे अपने एक्चुअल रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के प्रोसेसिंग की तरफ। एकदम फटाक से देख लेंगे ये, चलो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए अब फटाफट से देख लेते हैं कि आर डीएनए टेक्नोलॉजी करने के लिए क्या मेथोडोलॉजी और कौन से स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं। सबसे पहला स्टेप कौन सा है? Isolation of DNA from the donor organism. तो आपके पास एक डोनर ऑर्गेनिज्म होता है, इस डोनर ऑर्गेनिज्म के डीएनए को आप रिमूव करते हो, इसको आप एक सूटेबल रिएजेंट के साथ, डिटर्जेंट यानी एक सूटेबल केमिकल रिएजेंट के साथ इसको अच्छे से शेक करते हो ताकि ये डीएनए खुल जाए और इसमें से जो टारगेट डीएनए है वो आपको ढूँढने में आसानी हो। तो इसमें से आप अपने जेनेटिक मटेरियल मतलब अपने टारगेट डीएनए को रिमूव करते हो, उसको आइसोलेट करते हो, उसको इलेक्ट्रोफोरेसिस टेक्निक की मदद से प्यूरिफाई करते हो। और एक बार आपका ये डीएनए आइसोलेट हो जाता है तो उसमें से आपको जो टारगेट डीएनए मिला है, मतलब ये देखो आपका ये डोनर डीएनए है, डोनर डीएनए को आपने सेल में से निकाला, सेल के अंदर से आपने इस डीएनए को निकाला। अब सेल के अंदर से इस, क्योंकि देखो ऐसा सेल है, सेल के अंदर न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर ऐसे डीएनए होता है, तो आप सेल वॉल ब्रेक करोगे, सेल मेम्ब्रेन ब्रेक करोगे, फिर उसके बाद न्यूक्लियर मेम्ब्रेन ब्रेक करोगे, तब जाके आपको ये डीएनए मिलेगा। ये डीएनए इतना बड़ा है, अब इसमें से आपको ये वाला टारगेट पार्ट ऑब्टेन करना है। तो ये टारगेट ऑब्टेन करने के लिए आप रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स यूज करोगे, जो रिकॉग्निशन सीक्वेंस पे जाके रेस्ट्रिक्शन एंजाइम बाइंड करेगी और टारगेट डीएनए को कट करेगी। तो सेकेंड स्टेप क्या होता है?
हाँ, तो देखो फर्स्ट स्टेप में दो स्टेप्स आते हैं, सेल के अंदर से डीएनए निकालना with the help of suitable reagents, और सेकंड क्या होता है, आपने जो प्यूरिफाई करके डीएनए निकाला है उस डीएनए में से टारगेट डीएनए निकालना with the help of restriction endonucleases या रेस्ट्रिक्शन एंजाइम। एक बार आपको रिकॉग्निशन साइंस, रिकॉग्निशन सीक्वेंस मिल गया तो आपके रेस्ट्रिक्शन एंजाइम उस रिकॉग्निशन सीक्वेंस पे जाएंगे, आपके टारगेट डीएनए को कट करेंगे और आपको आपके टारगेट डीएनए मिल जाएंगे। अब टारगेट डीएनए जब कट होता है तो उसका एंड या तो स्टिकी एंड हो सकता है, या तो कोहेसिव, या तो स्टैगर्ड, तीनों का मतलब एक ही है, या तो ब्लंट ब्लंट एंड्स मिल सकते हैं। मतलब डीएनए को अगर स्ट्रेट कट किया तो आपको ब्लंट एंड देखने को मिलेगा, और अगर डीएनए को ऐसा ट्रांसवर्स कट किया तो आपको स्टिकी एंड्स देखने को मिलेंगे। क्या देखने को मिलेंगे आपको? ऐसे लटकते हुए एंड्स, स्टिकी एंड्स देखने को मिलेंगे। और इसके बाद आप अपने स्टिकी एंड्स को अपने, this is now called foreign DNA, अब हम इसको क्या बोलते हैं, फॉरेन डीएनए। तो अब आपका ये जो टारगेट डीएनए है, ये टारगेट डीएनए आपका फॉरेन डीएनए बन गया है, और ये रेडीमेड डीएनए आपको अलग-अलग लाइब्रेरीज में भी मिल सकता है, यानी जीनोमिक लाइब्रेरी या सीडीएनए लाइब्रेरी से, जहां पे ऑलरेडी रिसर्चर्स ने, देखो ये लाइब्रेरी मतलब वो लाइब्रेरी नहीं है जहां बुक्स रखी जाती है, जैसे बुक्स वाली लाइब्रेरी होती है वैसे जेनेटिक इंफॉर्मेशन वाली अलग केमिकल लेबोरेटरी होती है, जेनेटिक लेबोरेटरी होती है जहां पर डीएनए सैंपल स्टोर किए जाते हैं। तो ये था अपना फर्स्ट स्टेप, ए वाला स्टेप, जहां पे हमने क्या किया, डीएनए सैंपल को सेल से ऑब्टेन किया और उसमें से टारगेट डीएनए ढूंढा। अब हमारा सेकंड स्टेप क्या है, बी वाला सेकंड स्टेप क्या होगा हमारा, insertion of desired foreign gene into the cloning vector. मतलब देखो ये जो टारगेट डीएनए निकाला है इसको अब हमको क्लोनिंग वेक्टर में ऐड करना है। तो क्लोनिंग वेक्टर में ऐड करने से पहले हमको वेक्टर को भी सेम रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से कट करना पड़ेगा, ताकि जहां पर हमने कट किया है वहां पर हम अपना टारगेट डीएनए ऐड कर सके। So this is the second step. फिर थर्ड स्टेप में क्या होता है, मतलब देखो सेकंड स्टेप में आपने सेम क्लोनिंग वेक्टर से रेस्ट्रिक्शन, सेम रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से आपने क्लोनिंग वेक्टर कट किया। अब उस क्लोनिंग वेक्टर के पास आप अपना टारगेट डीएनए लगा दोगे तो उसको हम बोलते हैं रिकॉम्बिनेंट डीएनए। मतलब ये आपका वेक्टर और ये आपका डिजायर्ड टारगेट डीएनए। तो ये किसी और ऑर्गेनिज्म से आया है और ये वेक्टर कोई और बैक्टीरिया का वेक्टर है। तो वेक्टर और ये नया डीएनए, ये दोनों मिलकर रिकॉम्बिनेंट डीएनए बन जाते हैं। क्या बन जाते हैं ये दोनों मिलकर? रिकॉम्बिनेंट या काइमेरिक डीएनए। तो फर्स्ट स्टेप हो गया, सेकंड स्टेप हो गया। अब थर्ड स्टेप में देखो, joining of target DNA and cloning vector by DNA ligase. DNA ligase की मदद से आपका वेक्टर और आपका टारगेट डीएनए दोनों एक दूसरे से चिपक जाते हैं। फिर आपका फोर्थ स्टेप क्या आता है, डी वाला, introduction into a bacterial host cell. अब हम अपने इस रिकॉम्बिनेंट डीएनए को एक नए होस्ट में डालेंगे, यानी कॉम्पिटेंट होस्ट में डालेंगे। तो देखो सी, सी वाला स्टेप क्या है, transfer of R DNA into suitable competent host और क्लोनिंग ऑर्गेनिज्म। यानी आपने जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाया है इस रिकॉम्बिनेंट डीएनए को अब आप अपने क्लोनिंग वेक्टर ये कॉम्पिटेंट होस्ट में डालोगे। लेकिन याद रखो, जब आप वेक्टर मॉलिक्यूल को कॉम्पिटेंट होस्ट में डालते हो तो उस टाइम पे आपको कैल्शियम पिगमेंट्स की बहुत जरूरत पड़ती है, क्योंकि कैल्शियम पिगमेंट जो है वो वेक्टर को अंदर एक्सेप्ट करने में हेल्प करते हैं। मतलब समझो कि आपके घर पे अगर कोई मेहमान आया है और अगर उस मेहमान का कोई बच्चा है तो आप उसके दोस्त बन जाते हो, तो मेहमान बार बार फिर आते जाते रहते हैं। ठीक उसी तरीके से अगर आपके सेल में कैल्शियम आयंस है तो कैल्शियम आयंस बाहर के सेल को जल्दी एब्जॉर्ब करते हैं। I know example कुछ रेलेवेंट नहीं था, मुझे कुछ सूझा नहीं, पर I hope आपको समझ गया। जब भी आप किसी होस्ट ऑर्गेनिज्म में वेक्टर को डालते हो तो कैल्शियम आयंस का बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है, क्योंकि वो सेल की परमिएबिलिटी इंक्रीज कर देता है, जिससे वेक्टर आसानी से होस्ट के अंदर जा सके। तो अब फाइनली अपना वेक्टर जो है वो होस्ट के अंदर गया है। वेक्टर को होस्ट के अंदर डालने के लिए अलग अलग टेक्निक्स यूज की जाती हैं। यहाँ पर देखो आपको कुछ एग्जांपल्स बताए गए हैं, electroporation, micro injection, lipofection, shotgun, etcetera etcetera. आपको एक दो एग्जांपल याद रखना है, सिर्फ रट लो एग्जांपल का नाम। मतलब माइक्रो इंजेक्शन क्या होगा, इंजेक्ट करके वेक्टर डाल रहे हो सेल के अंदर। लिपोफेक्शन क्या होगा, लिपिड की मेम्ब्रेन को ब्रेक करके फिर वेक्टर को अंदर घुसेड़ रहे हो। तो ऐसे अलग अलग मेथड्स होते हैं। Okay, in plant biotechnology the transformation is through TI plasmid of Agrobacterium tumefaciens. हमेशा याद रखो, अगर प्लांट के किसी जीन में चेंजेस करना है तो आप हमेशा टीआई प्लास्मिड ही यूज करोगे, और एनिमल्स के अंदर अगर जीन्स चेंज करना है तो आप पीबीआर थ्री टू टू यूज करते हो कॉमनली। दूसरा भी यूज कर सकते हो पर ज्यादातर ये वेक्टर यूज होता है। अब अपना नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, देखो फर्स्ट स्टेप था आइसोलेशन, सेकेंड स्टेप था insertion into cloning vector, third step क्या था, कॉम्पिटेंट होस्ट में डालना, और अब फोर्थ स्टेप क्या होगा, आप अपने ये जो अपना होस्ट बैक्टीरिया के अंदर आपने जो अपना रिकॉम्बिनेंट डीएनए डाला है, अब ये मल्टीप्लाई करेगा। क्या करेगा, ये मल्टीप्लिकेशन करेगा, होस्ट बैक्टीरिया के अंदर खुद को मल्टीप्लाई करेगा, क्योंकि एक अच्छे वेक्टर की कैरेक्टरिस्टिक हमने क्या बोली थी, एक अच्छा वेक्टर वो होता है जो आसानी से होस्ट के अंदर जाने के बाद रेप्लिकेशन कर सके, कोई नखरा ना दिखाए। Okay, so this is the good characteristic of a of a cloning vector. Okay, तो अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा कि आपका जो सेल है, आपका जो ट्रांसफॉर्म्ड सेल है वो मल्टीप्लिकेशन दिखाएगा। So the now the next cell is selection of the transformed host cell. इसका मतलब क्या होता है मैं आपको ड्रॉ करके दिखाती हूँ, ठीक है। देखो आपने डोनर डीएनए से डीएनए निकाला, उसमें से टारगेट डीएनए ढूंढा, टारगेट डीएनए को क्लोनिंग वेक्टर में ऐड किया, इधर तक आपको समझ में आ गया। अब आपने अपना होस्ट ऑर्गेनिज्म लिया, वाई वाला ऑर्गेनिज्म, इसका खुद का डीएनए अलग है और इसके अंदर आपने वेक्टर ऐड कर दिया है, वेक्टर के पास जो टारगेट डीएनए है वो साथ में आया है। अब ये डीएनए, ये सेल जब रेप्लिकेशन करेगा तो आपको तीन टाइप के डॉटर सेल्स देखने को मिलेंगे। जब ये सेल रेप्लिकेशन करता है तो आपको तीन टाइप के डॉटर सेल्स देखने को मिल सकते हैं। पहला डॉटर सेल जो होगा उसमें हो सकता है कि वेक्टर मॉलिक्यूल रेप्लिकेट ही ना हो, सिर्फ सेल का ओरिजिनल डीएनए हो।
दूसरा जो आपका डॉटर सेल मिलेगा, इसमें हो सकता है कि सिर्फ वेक्टर मॉलिक्यूल रेप्लिकेट हुआ है, ऑर्गेनिज्म का डीएनए आया ही नहीं है। और तीसरा जो आपको रिकॉम्बिनेंट सेल मिलेगा, इसमें आपको ऐसा सेल देखने को मिल सकता है कि जिसमें बैक्टीरिया का खुद का डीएनए भी है और वेक्टर डीएनए भी आया है। तो हमको ये वाला सेल सिलेक्ट करना है जिसमें दोनों डीएनए है, बैक्टीरिया का खुद का डीएनए भी होना चाहिए और जो वेक्टर डीएनए हमने डाला है वो भी रेप्लिकेट होना चाहिए, क्योंकि इस वेक्टर के साथ अपना डिजायर्ड जीन है, विटामिन वाला जीन, याद आ रहा है। तो इसको हम बोलते हैं ट्रांसफॉर्म्ड सेल। इसको हम क्या बोलते हैं? ट्रांसफॉर्म्ड सेल, जिसके अंदर हमको सक्सेसफुल ट्रांसफॉर्मेशन देखने को मिल रहा है। तो ऐसे अलग अलग टाइप के हमको डॉटर सेल्स मिलते हैं। अलग अलग टाइप के डॉटर सेल्स में से हम पर्टिकुलर जो अपने को जो डॉटर सेल चाहिए वो सिलेक्ट करते हैं और अब उसका रेप्लिकेशन करेंगे। अब इस ट्रांसफॉर्म्ड सेल्स का बार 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 रेप्लिकेशन करेंगे तो हमको मल्टीपल कॉपीज मिलेंगी सेम सेल्स की। तो इसका मतलब हमारे पास अब बहुत सारे सेल्स हो जाएंगे जिनके अंदर ये वेक्टर होगा। और वेक्टर क्यों डाला था हमने? क्योंकि हमको हमारे वाई ऑर्गेनिज्म में विटामिन प्रोडक्शन करना था, जो पहले नहीं हो रहा था लेकिन अब होगा, क्योंकि अब हमने बाहर से इसके अंदर विटामिन वाला जीन डाला है। तो देखो सेल मल्टीप्लिकेशन होता है, अपना जो भी प्रोडक्ट है, इधर इन्होंने प्रोटीन का एग्जाम्पल लिया है, मैंने आपको विटामिन का एग्जाम्पल दिया। तो जो भी प्रोडक्ट है वो प्रोडक्ट फॉर्मेशन होगा। तो यहाँ पे आपने ट्रांसफॉर्म सेल का सिलेक्शन किया, फिर उस ट्रांसफॉर्म सेल का आपने मल्टीप्लिकेशन किया, आपको बहुत ज्यादा अमाउंट में जब ट्रांसफॉर्म सेल्स मिल जाएंगे तो अब आप क्या करोगे, अब आप उसका प्रोडक्ट इकट्ठा करोगे जो आपको जैसे विटामिन चाहिए था, तो अब ऐसे ढेर सारे सेल्स जमा करोगे, उनके अंदर से विटामिन एक्सट्रैक्ट करोगे अलग अलग माइक्रोबियल प्रोसीजर्स की मदद से। अब उन विटामिन को आप प्यूरिफाई करोगे, फिर उनको पैक करोगे और उनको मार्केट में डिस्ट्रीब्यूट करोगे। तो नेक्स्ट स्टेप क्या आता है, expression of the gene to to obtain the desired product. मतलब मल्टीप्लिकेशन कॉपीज बनाने के बाद आपका जीन आपका प्रोडक्ट दे रहा है कि नहीं दे रहा है वो चेक करोगे। अगर आपको आपका प्रोडक्ट मिल रहा है तो उसको आप प्यूरिफाई करोगे और फिर उसको आप मार्केट में डिस्ट्रीब्यूट करोगे। ठीक है, तो इस तरीके से आपका ट्रांसफॉर्मेशन या रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का पूरा प्रोसेस का पाथवे मैंने अच्छे से एक्सप्लेन करने की पूरी कोशिश की है। समझ में आई तो बहुत अच्छी बात है, दो बार देख लेना आपको पक्का समझ में आ जाएगा। आप सिर्फ स्टेप्स याद रखो, बाकी कुछ डिफिकल्ट नहीं है। आप अपने वर्ड्स में भी इन पाथवे को एक्सप्लेन कर सकते हो, सिर्फ टाइटल अच्छे से लिखना। ओके, तो अब बढ़ते हैं एप्लीकेशंस की तरफ। अब ये ईजी पार्ट है, इसको फटाफट खत्म करेंगे। ठीक है, ऑल राइट, तो अब हम स्टार्ट करेंगे एप्लीकेशंस ऑफ Biotechnology के साथ। Biotechnology के अलग अलग एप्लीकेशन है। आप प्लांट के अंदर जीन्स चेंज करके प्लांट Biotechnology कर सकते हो। आपने सुना होगा पोमैटो प्लांट, मतलब एक ऐसा प्लांट जिसमें ग्राउंड में पोटैटो ग्रो होते हैं एक ही प्लांट में, और ऊपर की तरफ टोमेटो ग्रो होते हैं। तो इससे क्या होगा, कम जगह में दोनों वेजिटेबल ग्रो हो जाएंगे। ये है जेनेटिक इंजीनियरिंग का चमत्कार। एक ही प्लांट में आलू भी उग रहा है और टमाटर भी उग रहा है।
कलिंगड़ जो वाटरमेलन होता है स्क्वायर शेप का ऑब्टेन किया था साइंटिस्ट ने। स्क्वायर शेप का वाटरमेलन क्या होगा, चौकोन कलिंगड़, ट्रांसपोर्टेशन करने में आसानी होगी। ओवल शेप का कलिंगड़ होता है तो समझो एक ट्रक में सिर्फ 50 कलिंगड़ आ रहे हैं, लेकिन अगर वही कलिंगड़ हम स्क्वायर शेप का बनाने लगे तो एक ट्रक में कम से कम 70 कलिंगड़ आएंगे, 70 वाटरमेलन मेलन आएंगे, तो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बचेगा। So this is also biotechnology. ऐसे वाटरमेलन भी बनाए गए जिनके अंदर से बीज निकाल दिया गया, मतलब विदाउट सीड्स वाले वाटरमेलन, ताकि अपना प्रोडक्टिव कॉस्ट बढ़े, ताकि कॉस्ट उसका कॉस्ट इंप्रूवमेंट हो। ओके, तो biotechnology ने बहुत सारे इन्वेंशंस किए हैं, बहुत सारी ह्यूमन काइंड की हेल्प की है। तो ऐसे अलग अलग biotechnology के एप्लीकेशंस अलग अलग फील्ड्स में देखने को मिलते हैं, जैसे प्लांट में, इंडस्ट्रियल लेवल पे, आप कोई एंजाइम, कोई प्रोटीन, कोई एंटीबायोटिक प्रोडक्शन करने के लिए, किसी ऑर्गेनिज्म का अगर पूरा का पूरा जीनोम बदलना है। क्रिश थ्री मूवी में आपने देखा होगा कि वो जो विवेक विवेक ओबराय था वो क्या कर रहा था, वो एनिमल और ह्यूमन का जीनोम मिक्स करके कुछ नया बनाने की कोशिश कर रहा था। So that was application of biotechnology in human genome. Micro organisms को यूज करके चीज बनाना, पनीर बनाना, etcetera etcetera. So that is the application of microbial biotechnology. Environmental biotechnology में एनवायरमेंट पोल्यूशन कंट्रोल करने के लिए ऐसे ऑर्गेनिजम्स ग्रो किए जाते हैं जो ज्यादा से ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड एब्जॉर्ब कर सके, जो ज्यादा पॉल्यूटेंट्स को एब्जॉर्ब कर सके, ताकि पूरा प्रेशर प्लांट पे ना पड़े। So that is environmental biotechnology. Animal biotechnology में हम एनिमल के सेल्स प्रिजर्व करके रख सकते हैं, एनिमल्स के टिश्यूज के ऊपर स्टडी कर सकते हैं, कैंसर की थेरेपी निकाल सकते हैं, एड्स के सेल्स के ऊपर स्टडी चल रही है। सो, ऐसे बहुत सारे बायो biotechnology के एप्लीकेशन है जिसके वजह से ह्यूमन हेल्थ और एग्रीकल्चर में, इंडस्ट्रियल लेवल पे, एनवायरमेंट और जीनोमिक्स में बहुत ज्यादा हेल्प हुई है। तो फटाफट से ओवरव्यू देख लेते हैं। हेल्थ केयर biotechnology में क्या बताया गया है कि पहले जो डिसऑर्डर्स थे उन उन कुछ डिसऑर्डर्स के बारे में पहले कोई भी पर्टिकुलर हार्मोन या रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन अवेलेबल नहीं था, कोई भी ट्रीटमेंट अवेलेबल नहीं था, लेकिन रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजी की मदद से दो अलग अलग डीएनए मिक्स करके हमको ऐसे कुछ न्यू प्रोटीन्स मिले जिनकी मदद से पहले जिन बीमारियों का इलाज नहीं था आज उनका भी इलाज पॉसिबल है। ओके, तो ये था हेल्थ केयर। उसमें का एक सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है ह्यूमन इंसुलिन। आप जानते हो इंसुलिन का काम क्या होता है? इंसुलिन का काम होता है ह्यूमन का ब्लड ग्लूकोज लेवल कंट्रोल करना। ओके, लेकिन ये इंसुलिन जिन ह्यूमंस में नहीं बन पाता है तो ऑल्टरनेटिव पहले साइंटिस्ट ने फाइंड आउट किया था पिग्स की मदद से। मतलब वो पिग्स की मदद से ह्यूमन इंसुलिन फॉर्म करते थे, क्योंकि ह्यूमन जीनोम और पिग का जीनोम काफी सिमिलर था। लेकिन पिग्स बहुत बड़े एनिमल होते हैं, उनका लाइफ साइकिल भी काफी लंबा होता है। तो मैंने आपको क्या बोला है, साइंटिस्ट हमेशा कौन से एनिमल्स और कौन से प्लांट्स चुनते हैं जो कम समय में जल्दी जल्दी ग्रो हो सके। तो पहले पिग्स के अंदर से वो इंसुलिन निकाल के ह्यूमन में इंजेक्ट करते थे, लेकिन धीरे धीरे करके हमको एक नया ऑल्टरनेटिव पता चला, that was E coli. E coli host से भी हमको पिग के मुकाबले ज्यादा इंसुलिन प्रोडक्शन मिलने लगा। सिर्फ फर्क यह था कि आपको जीन इंसर्ट करना था, और ये एक साल या दो साल में नहीं हुआ। इस एक्सपेरिमेंट को करने के लिए साइंटिस्ट को 10 साल 50 साल तक का टाइम लग जाता है। ओके।
क्योंकि एग्जैक्टली पता नहीं होता है कि कौन सा जीन क्या फंक्शन कर रहा है। So it is very very important to understand कि biotechnology की मदद से हम चाहें जो कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए टाइम बहुत लगेगा। ओके, तो ह्यूमन इंसुलिन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्वेंशन था जो biotechnology एप्लीकेशन की वजह से ह्यूमन की हेल्थ केयर में काफी ज्यादा असर पड़ा। फिर आता है आपका वैक्सीन प्रोडक्शन। देखो वैक्सीन मतलब क्या होता है, जब भी आप किसी ऑर्गेनिज्म को डेड करके या उसको वीक करके केमिकल्स uh, के साथ मिक्स करते हो। कैसे केमिकल्स? एडजुवेंट केमिकल्स। एडजुवेंट मतलब क्या होते हैं? ये ऐसे केमिकल्स होते हैं जो अपने वायरस को या अपने पैथोजन को इनएक्टिवेटेड रखने में हेल्प करते हैं। मतलब वैक्सीन कैसे बनती है, समझो कोरोना वायरस का वैक्सीन बनाया है तो कोरोना वायरस को डेड कर दिया या कोरोना वायरस को एकदम हीट करके उसको अटीन्यूएटेड कर दिया। अटीन्यूएटेड मतलब उसको वीक कर दिया, और इस कोरोना वायरस को हमने एक एडजुवेंट के साथ ऐड कर दिया ताकि ये कोरोना वायरस बॉडी में जाने के बाद एक्टिवेटेड ना हो जाए। तो बॉडी में कोई भी वायरस एक्टिवेट ना हो इसलिए एडजुवेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो वैक्सीन प्रोडक्शन कैसे होता है, कोई भी वायरस, ये मैंने ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज इसमें बहुत डिटेल में बताया था, तो वो आप पार्ट देख लो, आपको समझ जाएगा वैक्सीन कैसे बनता है। किसी भी वायरस को डेड करके या वीक करके आप उसको एडजुवेंट के साथ ऐड करके या सूटेबल केमिकल के साथ ऐड करके वैक्सीन बना सकते हो। वैक्सीन का एक सबसे इंपॉर्टेंट इन्वेंशन था ओरल वैक्सीन, यानी कि एडिबल वैक्सीन जिसको हम खा सकें, जैसे पोलियो वैक्सीन। पोलियो वैक्सीन का ड्रॉप मुंह में डाला जाता है, उसका इंजेक्शन विंजेक्शन नहीं आता है, क्योंकि ऐसा माना जाता है जो वैक्सीन मुंह से ली जाती है वो फटाफट मेटाबोलाइज होती है, ह्यूमंस के सिस्टम में जाके फटाफट बॉडी में स्प्रेड हो जाती है, ब्लड में स्प्रेड हो जाती है और बॉडी उसको एब्जॉर्ब कर लेती है। सो एडिबल वैक्सीन जो है ये सबसे ज्यादा असरदार मानी गई है। एडिबल वैक्सीन या ओरल वैक्सीन जो है ये एक नॉवल अप्रोच थी, और इसी टाइप का एक एग्जांपल है melt in the mouth vaccine. ये एक ऐसी वैक्सीन थी जो बैसिलस बैक्टीरिया के अगेंस्ट बनाई गई थी, क्योंकि कुछ साल पहले, कुछ मतलब काफी साल पहले नाइनटीन सेंचुरी में, नाइनटीन तो ट्वेंटी सेंचुरी में बैसिलस एंथ्रासिस और बैसिलस के स्पीशीज का बहुत ज्यादा इन्फेक्शन स्प्रेड हो रहा था, जिसके वजह से ऑर्गेनिक ह्यूमंस की डेथ हो जाती थी। तो मेल्ट इन द माउथ करके एक कैप्सूल बनाया गया जिसको जबान के नीचे, टंग के नीचे रख देते थे ये कैप्सूल या टैबलेट, तो ये मेल्ट हो जाता था माउथ में और फिर पूरे ब्लड में अपने आप डिस्ट्रीब्यूट हो जाता था। तो ये वैक्सीन भी एक चमत्कार था, ना तो इंजेक्शन ना ही किसी तरीके का दर्द, डायरेक्ट मुंह में डालो और ब्लड में वो डिफ्यूज हो जाएगी। So this was a very novel approach in in the field of vaccination. फिर उसके बाद आता है आपका एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर में आप सॉइल की क्वालिटी इंप्रूव कर सकते हो, आप सीड्स की क्वालिटी इंप्रूव कर सकते हो। आपको अगर लॉन्ग ग्रोइंग सीड्स चाहिए तो लॉन्ग ग्रोइंग सीड्स प्लांट्स मिल सकते हैं, ज्यादा विटामिन वाले, ज्यादा न्यूट्रिशन वाले प्लांट्स मिल सकते हैं, कम जगह पे ज्यादा प्लांट आप ग्रो कर सकते हो। उस टेक्निक को हम बोलते हैं micro propagation. Plant tissue culture में मैंने बताया था एनहांसमेंट ऑफ फूड प्रोडक्शन वाला जो चैप्टर है, इलेवेंथ चैप्टर जो है, उसमें मैंने बताया है माइक्रो प्रोपोगेशन क्या होता है। माइक्रो प्रोपोगेशन मतलब टिश्यू कल्चर, लैब के अंदर प्लांट्स कैसे ग्रो करते हैं। टेस्ट ट्यूब के अंदर आप प्लांट का कैम्बियम डाल देते हो और उस कैम्बियम को आप न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करते हो, तो ट्यूब के अंदर ही आपको रूट और शूट की ग्रोथ देखने को मिलती है with the help of different types of hormones. So that was one of the very good advantage of biotechnology in the field of agriculture. फिर नेक्स्ट आता है जीन थेरेपी। जीन थेरेपी मतलब क्या होता है, किसी ऑर्गेनिज्म में अगर कोई जेनेटिक डिसऑर्डर है तो वो जेनेटिक डिसऑर्डर भी ठीक किया जा सकता है, लेकिन डिपेंड करता है कि वो डिसऑर्डर आपने कब रिकॉग्नाइज किया है, कब आइडेंटिफाई किया है। अभी मुझसे एक बच्चे ने पूछा था कि मैम अगर बड़े होने के बाद पता चला कि इसकी बॉडी में कैंसर का जीन एक्टिवेट हो गया है तो फिर हम उस इंसान को कैसे ट्रीट करेंगे? तो इस इंसान को ट्रीट करना पॉसिबल नहीं है। अगर बच्चा जाइगोटिक स्टेज में है, अगर बच्चा जाइगोटिक स्टेज में है, जाइगोट मतलब सिंगल सेल, और इस सिंगल सेल का अगर आप एमनियोटिक फ्लूइड निकालते हो, इस सिंगल सेल का अगर आप एमनियोटिक फ्लूइड निकालते हो और उस एमनियोटिक फ्लूइड का अगर आप करियोटाइपिंग करते हो, रुको मैं आपको आगे बताती हूँ। देखो जाइगोट सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म होता है। इस जाइगोट का अगर आपने एमनियोटिक फ्लूइड निकाला या थोड़ा दो तीन सेल डिवीजन होने के बाद जब ये ब्लास्टुला बन जाता है, अगर उस ब्लास्टुला का आप एमनियोटिक फ्लूइड निकालते हो तो एमनियोटिक फ्लूइड के अंदर आप जब उसकी जेनेटिक स्टडी करोगे तो आपको तभी पता चल जाएगा कि इस ऑर्गेनिज्म में आगे जाके या इस जाइगोट को आगे जाके कौन सी बीमारी होने वाली है, कौन सा जीन डिफेक्टिव है, कौन सा जीन डिफेक्टिव नहीं है। ठीक है, इस टेक्निक को हम बोलते हैं एमनियोसिंटेसिस। क्या बोलते हैं इसको हम? एमनियोसिंटेसिस। ये इंडिया में बैन है क्योंकि ये टेक्निक इंडिया के लोग सेक्स डिटर्मिनेशन करने के लिए लेते हैं, बच्चा लड़का है या लड़की है वो पता करने के लिए ये टेक्निक यूज करते हैं, इसीलिए इंडिया में ये टेक्निक अलाउड नहीं है। ये टेक्निक फॉरेन कंट्रीज के लोग यूज करते हैं जिससे वो जेनेटिक स्टडी करते हैं और उनको पहले ही पता चल जाता है कि इस जाइगोट में आगे जाके कौन सी जेनेटिक बीमारी हो सकती है। तो अगर कोई जेनेटिक डिफेक्ट आपको जाइगोटिक स्टेज में पता चल गया है तो आप उस जाइगोटिक स्टेज में ही उसका वो जीन रिप्लेस कर सकते हो, तो आगे जाके चांसेस हैं कि उसको वो बीमारी नहीं होगी। वन परसेंट चांस का एरर हमेशा रह सकता है। हो सकता है ये जेनेटिक इंजीनियरिंग सक्सेसफुल हो, हो सकता है ना हो, इसकी गारंटी नहीं होती है। लेकिन वो बोलते हैं ना कि अगर ऑप्शन अवेलेबल है तो क्यों नहीं। ओके, सो जाइगोटिक स्टेज में अगर आपने जीन रिप्लेस किया है तो वो जेनेटिक थेरेपी सक्सेसफुल होती है। देखो जीन थेरेपी दो टाइप की होती है, एक सोमैटिक सेल थेरेपी और एक जर्म लाइन थेरेपी। ये जो जाइगोटिक वाला थेरेपी है इसको हम जर्म लाइन थेरेपी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम? जर्म लाइन थेरेपी, यानी कि आप जर्म सेल्स के अंदर यानी जाइगोट के अंदर कोई ट्रीटमेंट कर रहे हो और जब इसके बच्चे होंगे, मतलब ये जाइगोट जब बड़ा हो जाएगा, जब रिप्रोडक्शन करेगा और जब इनकी ऑफस्प्रिंग्स होंगी तो जो जीन हमने इस जाइगोट में चेंज की थी वही जीन आपको आगे के ऑफस्प्रिंग्स में भी देखने को मिलेगी। मतलब जो जीन हमने रिप्लेस कर दी थी वो रिप्लेस्ड वाली जीन ही हमको ऑफस्प्रिंग्स में देखने को मिल रही है। लेकिन सोमैटिक थेरेपी में ऐसा नहीं होता है। सोमैटिक थेरेपी मतलब क्या होता है, इसमें आप जर्म सेल्स के ऊपर कुछ नहीं करते हो, मतलब स्पर्म या ओवा में कोई जीन चेंज नहीं करते हो, आप स्किन सेल्स में चेंजेस करते हो। मतलब हार्ट का कोई पार्ट में आपने जीन चेंज कर दिया ब्रेन का कोई जीन आपने चेंज कर दिया, लंग्स या लिवर का आपने कोई जीन चेंज कर दिया। तो ऐसे में क्या होता है कि अगर आपने सोमैटिक सेल का जीन चेंज किया है जाइगोटिक स्टेज पे, या दोनों थेरेपी जाइगोटिक स्टेज पे ही होती है, लेकिन एक थेरेपी जर्म सेल्स में की जाती है। जर्म लाइन थेरेपी किसमें होती है? जर्म सेल्स में होती है। जर्म सेल्स मतलब क्या होते हैं? आपके स्पर्म और ओवा। अगर मेल है तो स्पर्म और फीमेल है तो ओवरी। तो अगर आपने कोई भी जीन स्पर्म या ओवरी के अंदर रिप्लेस किया है तो उसको बोलते हैं जर्म लाइन थेरेपी। और ये ये जो कैरेक्टर्स है ये आपको ऑफस्प्रिंग्स में भी देखने को मिलेंगे। लेकिन जो सेकेंड टाइप की थेरेपी है सोमैटिक सेल थेरेपी, ये सोमैटिक थेरेपी किसमें की जाती है? सोमैटिक सेल्स में। सोमैटिक सेल्स कौन से होते हैं? सोमैटिक थेरेपी किसमें की जाती है? सोमैटिक सेल्स में। सोमैटिक सेल्स कौन से होते हैं? देखो इधर पे बताया गया है, बोन मैरो सेल्स, लिवर के सेल्स यानी hepatic cells, fibroblast, pulmonary, lungs के cell, nervous system, endocrine cells. तो इसका एक डिसएडवांटेज क्या है? Somatic therapy is only feasible, मतलब it is available for the clean and the clinical trials have already employed for the treatment of acquired disorders such as cancer and rheumatoid arthritis. Arthritis और कैंसर जैसे डिजीजेस के लिए सोमैटिक सेल थेरेपी यूज किया जा रहा है। लेकिन याद रखो सोमैटिक सेल थेरेपी में the characters can not be passed on the future generation. ये देखो यहाँ पे ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने सोमैटिक सेल में अगर कोई जीन चेंजेस किया है जाइगोट के लेवल पे, समझो आपको पता चल गया है एमनियोसिंथेसिस करने के बाद कि इस जाइगोट को आगे जाके लिवर कैंसर होने वाला है, ये एमनियोसिंथेसिस करने के बाद आपको पता चला कि इस जाइगोट को आगे जाके लिवर कैंसर होने वाला है, तो आपने लिवर का जीन चेंज कर दिया, लिवर का कैंसर वाला जीन निकाल दिया और आपने उसका जीन रिप्लेस कर दिया, तो यही जीन आपको आगे जाके न्यू ऑफस्प्रिंग्स में देखने को मिलेगा ऐसा नहीं है। ये जीन सिर्फ उसी जाइगोट को काम करेगा, वो आगे न्यू जनरेशन में रिप्लेस नहीं होगा। न्यू जनरेशन में कौन सा जीन जाएगा? जो इसका ओरिजिनल जीन था जो आपने निकाल दिया। तो ये सोमैटिक सेल थेरेपी सिर्फ उस ऑर्गेनिज्म के लिए यूज होती है जिसके अंदर आप ये चेंजेस कर रहे हो। और जर्म लाइन थेरेपी किसके लिए यूज होती है? आ, मतलब जब आप स्पर्म या ओवा के डीएनए में चेंजेस करते हो, तो जब ये जाइगोट डेवलप होंगे जिनमें आपने जर्म लाइन थेरेपी की है, तो वो जाइगोट डेवलप होके जब बड़े एनिमल्स बनेंगे और जब वो रिप्रोडक्शन करेंगे तो उनके ऑफस्प्रिंग्स में भी वो जर्म लाइन थेरेपी का कैरेक्टर देखने को मिलेगा। लेकिन सोमैटिक सेल थेरेपी का कैरेक्टर आगे के फ्यूचर जनरेशन में देखने को नहीं मिलता है। जीन थेरेपी के बहुत सारे एडवांटेजेस है, किसी भी मिसिंग जीन को रिप्लेस कर देना, कोई डिफेक्टिव जीन है तो उसको रिप्लेस कर देना, एटसेट्रा एटसेट्रा। ओके, आपकी बॉडी में कोई हार्मोन नहीं बन रहा है तो वो हार्मोन वाला जीन इंजेक्ट कर देना, प्रोटीन वाला जीन इंजेक्ट कर देना, ऐसे बहुत सारे तरीके हैं। आप इसको लैब के अंदर, टेस्ट ट्यूब के अंदर कर सकते हो या डायरेक्ट बॉडी के अंदर इंजेक्ट कर सकते हो, बहुत सारे ऑप्शंस हैं। तो जर्म लाइन थेरेपी मतलब क्या होता है, जब आप कोई जीन स्पर्म या एग सेल्स में इंसर्ट करते हो तो उसको हम बोलते हैं जर्म थेरेपी, और ये नेक्स्ट जनरेशन में भी ट्रांसफॉर्म होती है। लेकिन somatic cell therapy next generation में ट्रांसफॉर्म नहीं होती है। ये सबसे इंपॉर्टेंट डिफरेंस है जर्म लाइन थेरेपी और सोमैटिक सेल जीन थेरेपी का। अब बारी आती है जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स की। जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स मतलब क्या होते हैं? ये वो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिनका जीन आपने चेंज कर दिया और जीन चेंज होने के बाद अब जो आपको न्यू कैरेक्टर्स देखने को मिल रहे हैं या न्यू ऑर्गेनिजम्स जो देखने को मिल रहे हैं उनको हम बोलते हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स। जैसे क्रॉप्स, जैसे ट्रांसजेनिक प्लांट्स, जैसे बहुत सारे प्लांट्स ऐसे थे जो किसी भी कीड़े मकोड़े की वजह से फटाक से खराब हो जाते थे, जैसे कॉटन, तो बीटी कॉटन बनाया गया। बैसिलस थुरिंजिनेसिस की मदद से एक नया कॉटन का वैरायटी ग्रो किया गया, जिसके वजह से अगर कोई भी बैक्टीरिया या कोई भी कैटरपिलर उस कॉटन के पत्ते को खाएगा तो उसकी बॉडी में वो बीटी बैसिलस थुरिंजिनेसिस चला जाएगा और वो उस इंसेक्ट को मार देगा, तो इससे प्लांट खराब नहीं होगा। तो ऐसे अलग अलग ऑर्गेनिजम्स, अलग अलग बैक्टीरियल एजेंट्स को यूज करके healthy plants, long lasting plants और मोर न्यूट्रिशन वाले प्लांट्स बनाए गए, जिनका एग्जाम्पल है transgenic plants. Advantages of GM food plants, इसका एडवांटेज क्या है? सबसे पहले तो इंसेक्ट या पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट आपको मिलते हैं, मतलब BT cotton. BT cotton is one of the best transgenic plant known for its insect resistant property. पहले क्या होता था, कॉटन की खेती में फटाक से कीड़े लग जाते थे और पूरी की पूरी कॉटन की खेती बर्बाद हो जाती थी। तो फिर बैसिलस थुरिंजिनेसिस करके एक बैक्टीरिया है, वो यूज किया गया। बैसिलस थुरिंजिनेसिस का स्प्रे कॉटन के प्लांट्स के ऊपर मारा गया। बैसिलस थुरिंजिनेसिस प्लांट को कुछ नुकसान नहीं पहुंचाते हैं और ह्यूमंस को कुछ नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, लेकिन अगर कोई इंसेक्ट इस बैसिलस थुरिंजिनेसिस को खा लेगा, मतलब ये छोटे छोटे स्पोर्स होते हैं, पत्ते के ऊपर ये स्पोर्स प्रेजेंट होते हैं, ऐसा आपका लीफ होता है, इसके ऊपर ये स्पोर्स प्रेजेंट होते हैं। अगर किसी इंसेक्ट ने ये पत्ता खा लिया तो ये स्पोर्स उसके पेट में जाके एक ऐसा टॉक्सिक प्रोडक्ट बनाएंगे जिससे उस इंसेक्ट की डेथ उधर के उधर ही हो जाएगी। तो ये इंसेक्ट आपके कॉटन के प्लांट को इन्फेक्ट कर ही नहीं पाएगा। तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक कौन था, कौन सा था? इंसेक्ट पेस्ट रेजिस्टेंस, जिसका बेस्ट एग्जांपल है बीटी कॉटन। बीटी नाम क्यों पड़ा? क्योंकि बैसिलस थुरिंजिनेसिस को यूज किया। फिर सेकंड एग्जांपल है golden rice, a transgenic food crop used to reduce vitamin A deficiency disease. देखो बहुत सारी जगह पर ऐसे राइस क्रॉप्स ग्रो होते थे पहले जिनके अंदर विटामिन नहीं होता था, विटामिन ए की कमी होती थी। और विटामिन ए किस लिए इंपॉर्टेंट होता है? अच्छे विजन के लिए, अच्छी नजर के लिए विटामिन ए बहुत जरूरी होता है। ओके, तो जब हमने विटामिन ए का जीन राइस के क्रॉप्स में इंजेक्ट किया तो जो गोल्डन राइस हमको मिला, थोड़ा सा येलो कलर का, इसमें बीटा कैरोटीन पिगमेंट प्रेजेंट होता है। कौन सा पिगमेंट प्रेजेंट होता है? Beta carotene. इस पिगमेंट के वजह से रेटिनॉल जो है, ये रेटिनॉल विजन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके वजह से आपके आईज के जो सेल्स है, रॉड्स और कोन्स, ये रॉड्स और कोन्स अच्छे से फॉर्म हो जाते हैं। तो इसकी मदद से, ये रेटिनॉल की मदद से विजन इंप्रूव होता है। तो बहुत सारी जगह पर अब ऐसे प्लांट्स ग्रो किए जाने लगे, ऐसे क्रॉप्स ग्रो किए जाने लगे जो ट्रांसजेनिक थे, मतलब जिनका नेचुरल फॉर्म इतना फायदेमंद नहीं था, लेकिन जिनको जेनेटिकली मॉडिफाई करने के बाद ज्यादा न्यूट्रिएंट्स मिलते थे। ओके।
इंप्रूव्ड न्यूट्रिशनल क्वालिटीज यानी बायोफोर्टिफिकेशन। बायोफोर्टिफिकेशन मतलब क्या होता है, जब आप किसी फूड का क्वालिटी इंप्रूव कर देते हो तो इससे क्या होता है कि अगर समझो पहले आप एक प्लेट चावल खाते थे तो भी आपको सफिशिएंट कार्बोहाइड्रेट नहीं मिलता था, लेकिन अगर आपने उस प्लांट के अंदर कार्बोहाइड्रेट की मात्रा बढ़ा दी है तो इतना सा चावल खाने से भी आपको सफिशिएंट कार्बोहाइड्रेट मिल जाएगा। तो ये क्यों किया गया, क्योंकि बहुत सारी ऐसी जगहें हैं, अंडर डेवलप्ड कंट्रीज हैं, जहां पे खाना बहुत कम मात्रा में प्रेजेंट है, तो वहां के बच्चे माल नरिश्ड होते हैं, कुपोषित पैदा होते हैं, क्योंकि उनके पास खाना तो होता है लेकिन उस खाने में उतने न्यूट्रिशन नहीं होते हैं। तो बायोफोर्टिफिकेशन करने की मदद से या बायोफोर्टिफिकेशन की मदद से प्लांट्स के अंदर की न्यूट्रिशनल क्वालिटीज इंप्रूव की गई, जिससे थोड़ा भी खाना अगर लोगों को मिले तो उस थोड़े से खाने से भी उनको सफिशिएंट न्यूट्रिएंट्स मिल जाएं और वो बीमार ना हो, उनकी हेल्दी डेवलपमेंट हो। फिर आता है modification in post harvest characteristics. मतलब क्या बोला गया है कि प्लांट को हार्वेस्ट करने के बाद प्रिजर्वेशन करने के लिए या वो ज्यादा दिन तक टिके रहें, उनके कैरेक्टरिस्टिक्स खराब ना हो, उनका फ्लेवर खराब ना हो, उनका स्टोरेज पीरियड अच्छा रहे, उसके लिए भी आप जेनेटिक टेक्नोलॉजी यूज कर सकते हो। Plants as bio factories. Plants as bio factories मतलब क्या होता है, बहुत सारे प्लांट से अलग अलग मेडिसिनल फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स मिलते हैं। जैसे कुछ प्लांट से ग्लू मिलता है, कुछ प्लांट से एंटीबायोटिक्स मिलते हैं, कुछ प्लांट से आपको बहुत सारे पिगमेंट्स मिलते हैं। तो प्लांट फैक्ट्री का काम कर रहा है क्योंकि प्लांट के अंदर से आपको ये प्रोडक्ट्स मिल रहे हैं, और ये भी एक biotechnology का वंडरफुल इन्वेंशन है। ठीक है, अभी करंटली सुपर ग्लू जो है ये टोबैको प्लांट से ऑब्टेन होता है, जो हम मतलब जिसका कमर्शियल प्रोडक्शन करते हैं, और बहुत सारे ऐसे पिगमेंट्स हैं, बहुत सारे प्लांट से आपको एंटी मलेरियल ड्रग्स मिलते हैं। तो ऐसे बहुत सारे प्लांट्स हैं जिनसे हमको बहुत सारी यूजफुल चीजें मिलती हैं। Transgenic plants producing edible vaccine, जो एडिबल वैक्सीन की हमने बात की, उन एडिबल वैक्सीन को प्रोड्यूस करने के लिए हम प्लांट्स की मदद ले सकते हैं। फिर नेक्स्ट एग्जांपल है ट्रांसजेनिक एनिमल्स का। ट्रांसजेनिक एनिमल्स मतलब क्या होते हैं, ऐसे एनिमल्स जैसे समझ लो एक गाय का एग्जांपल देती हूँ। कोई गाय पहले सिर्फ पांच लीटर दूध देती थी, लेकिन उसके अंदर का लैक्टोज जीन अगर मैंने चेंज कर दिया तो अब सेम गाय मुझे आठ लीटर दूध देती है, मतलब मिल्क प्रोडक्शन बढ़ गया। ओके, सिर्फ जीन चेंज करने के वजह से। और ये तुरंत नहीं होता है, ये करने के लिए दस साल, बीस साल, पचास साल लग जाते हैं, क्योंकि वो कौन सा जीन है और वो कौन सा स्पीशीज है जिसके अंदर ये मॉडिफिकेशन हो सकता है, ये सब पता लगाना पड़ता है। ओके, सो ट्रांसजेनिक एनिमल्स के बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। आप इसको मेडिकल रिसर्च में यूज करते हो, उन एनिमल्स को अलग अलग ह्यूमन डेवलपमेंट स्टडी करने के लिए यूज कर सकते हो। ट्रांसजेनिक माइस मतलब हमने चूहे के जीन्स को चेंज कर दिया ताकि ह्यूमन जीनोम के जैसा वो मैच करने लगे। 95% तो चूहे का जीन मैच करता है ये ह्यूमन से, लेकिन कुछ और जेनेटिक चेंजेस हमने किए ताकि हम ह्यूमंस के कैंसर की स्टडी माइस के ऊपर कर सके। So this was one very good example. Transgenic farm animals यानी कि मुर्गी ताकि अंडे का ज्यादा प्रोडक्शन हो, गाय ताकि मिल्क का ज्यादा प्रोडक्शन हो, शिप जिससे हम ज्यादा वुल बना सकें, ऐसे बहुत सारे मीट से ज्यादा, गोट से ज्यादा मीट बना सकें। तो ऐसे अलग अलग एनिमल्स में अलग अलग biotechnology के एप्लीकेशन से आप अलग अलग बेनिफिट्स उठा सकते हो। ट्रांसजेनिक कैटल यानी कि सेम आपका कोई ऐसा एनिमल जो मिल्क देता है या जो एग देता है या जो वुल देता है, उन एनिमल्स के अंदर आप जेनेटिक इंजीनियरिंग करके ज्यादा प्रोडक्शन कर सकते हो अपने प्रोडक्ट का, ठीक है। Transgenic cattle for human therapeutic production, जैसे मैंने पिग का एग्जांपल दिया, पिग के अंदर से हम इंसुलिन प्रोड्यूस करते थे, तो ऐसे ही मैंने आपको ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीजेस में बताया था कि हॉर्स यूज होते हैं एंटीबॉडीज बनाने के लिए, याद आ रहा है कुछ पैसिव इम्यूनिटी का एग्जाम्पल। तो ऐसे ही हम एनिमल्स को एंटीबायोटिक प्रोडक्शन के लिए भी यूज करते हैं। ट्रांसजेनिक शिप जिससे हमको ज्यादा वुल मिले, ट्रांसजेनिक पिग्स जिससे हम, मतलब आपको पता है पिग्स का और एक एडवांटेज क्या है, हार्ट ट्रांसप्लांटेशन करने के लिए। एक ह्यूमन का हार्ट और एक पिग का हार्ट सेम साइज का होता है, तो अगर समझो किसी बच्चे का हार्ट डिफेक्टिव है तो कुछ समय के लिए जब तक उसको हार्ट डोनर नहीं मिल जाता तब तक हम उसकी बॉडी में पिग का हार्ट भी लगा सकते हैं, क्योंकि ह्यूमन का हार्ट भी फोर चेम्बर में फोर चेम्बर्ड होता है और पिग का हार्ट भी फोर चेम्बर्ड होता है, लेकिन ये सिर्फ टेम्पररी टाइम के लिए होता है, परमानेंट नहीं होता है। पर ये एक बहुत ही बहुत ही अच्छा ऑल्टरनेटिव सोल्यूशन है जिसके वजह से बहुत सारे लोगों की जान बची है। ओके, फिर नेक्स्ट अपना कॉन्सेप्ट आता है, अब हम एंडिंग एंडिंग की पार्ट्स में आ गए हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इन तीनों के आपको डेफिनेशन समझने हैं। बायोएथिक्स मतलब क्या होता है, बायो पायरेसी मतलब क्या होता है और बायो पेटेंट मतलब क्या होता है। बायोएथिक्स मतलब बायोलॉजिकल फील्ड में कुछ ऐसे रूल्स बनाए गए हैं अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस ने मिलकर वर्ल्ड वाइड कुछ ऐसे रूल्स बनाए हैं जो हर एक बायोलॉजिकल साइंटिस्ट को फॉलो करना होता है। जैसे समझो आपने कोई नई इन्वेंशन की तो उसके बारे में सारी राइट, सारी इंफॉर्मेशन आपके पास ही रहेगी और आप उसके लिए उसका कुछ गलत इस्तेमाल नहीं करोगे। So all these are important rules that all the biologist have to follow. इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स का यूज। आप किसी भी ऑर्गेनिज्म का गलत इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि वो लॉस के खिलाफ है। अगर किसी को भी लॉस तोड़ते हुए पाया गया तो उसको करोड़ों रुपए का फाइन और जेल हो सकती है। ओके, फिर नेक्स्ट क्या आता है, effects of biotechnology on the environment. Biotechnology का अलग अलग इफेक्ट एनवायरनमेंट के ऊपर क्या है। सबसे पहला तो हर्बिसाइड यूज एंड रेजिस्टेंस। मतलब क्या बोला गया है कि कभी कभी आप कोई ऐसा हर्बिसाइड यूज कर लेते हो जिससे अनवांटेड प्लांट्स तो किल हो जाएंगे, लेकिन उस केमिकल के वजह से जो बेचारे निर्दोष इंसेक्ट हैं जो किसी को नुकसान नहीं पहुंचाते, जैसे अर्थवर्म वगैरह, वो भी मर सकते हैं। तो एक चीज का सोल्यूशन ढूंढकर आप दूसरी चीज को नुकसान पहुंचाओगे, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये बायोएथिक्स का पहला रूल है कि अगर आप एक सोल्यूशन ढूंढ रहे हो तो वो किसी और के लिए प्रॉब्लम नहीं बनना चाहिए। फिर सेकंड क्या है, इफेक्ट्स ऑन अनटारगेटेड स्पीशीज। वही जो मैंने आपको एग्जांपल दिया, बीटी कॉटन के वजह से या बीटी कॉर्न के वजह से आपका क्रॉप तो प्रोटेक्टेड है, लेकिन उस चक्कर में कोई दूसरा ऑर्गेनिज्म नहीं मरना चाहिए। Effects of biotechnology on human health. Human health के ऊपर क्या हो सकता है, कभी कभी जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स के वजह से किसी ह्यूमन को एलर्जी हो सकती है, ओके, कभी कभी लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं, अभी तक तो कुछ ऐसे पता नहीं है, लेकिन लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स हो सकते हैं। कभी कभी कुछ कुछ न्यू प्रोटीन्स जो ह्यूमन की बॉडी में पहले कभी नहीं पाई गई थी, अगर वो अचानक से आ गई तो इम्यून सिस्टम उल्टा असर कर सकता है। फूड एडिटिव्स, एक्स्ट्रा केमिकल्स या एक्स्ट्रा वैक्सीन्स वगैरह अगर प्रोड्यूस हुए तो उसके वजह से बॉडी डिजीज रेजिस्टेंट हो सकती है। अच्छा है, डिजीज रेजिस्टेंट हो जाएगी तो अच्छा है, लेकिन इसका उल्टा असर नहीं होना चाहिए। ओके, तो जेनेटिक इंजीनियरिंग के जितने यूजेस हैं उतने ही उसके डिसएडवांटेजेस भी हैं, तो संभल के करना बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, अब नेक्स्ट पार्ट आता है bio patent. This is my favourite part. देखो बच्चों, पेटेंट मतलब क्या होता है? किसी भी चीज का लाइसेंस बनवाना। पेटेंट मतलब क्या होता है? किसी भी चीज का लाइसेंस बनवाना। समझो आपने कोई नया ऑर्गेनिज्म डिस्कवर किया है तो आप उसको अपने नाम का लाइसेंस बनवाओगे कि ये मैंने डिस्कवर किया है। अगर आपने कोई नया टाइप का वैक्सीन बनाया है तो उसका पेटेंट आप बनवाओगे कि ये मेरा वैक्सीन है। तो पेटेंट में क्या होता है? पेटेंट में आपको एक पर्सनल प्रॉपर्टी का इन्वेंटर बनाया जाता है। और बायो पेटेंट में क्या होता है कि Biology रिलेटेड अगर कोई प्रोडक्ट आपने इन्वेंट किया है तो वो आपके नाम पे किया जाता है। बायो पेटेंट करना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आपने अपने प्रोडक्ट का पेटेंट नहीं करवाया, अगर आपने गवर्नमेंट से अपना लाइसेंस नहीं बनवाया, तो आपका प्रोडक्ट कोई और चुरा के अपने नाम का पेटेंट बनवा लेगा और वो अपने नाम से आपका प्रोडक्ट बेचने लगेगा, जो कि इंडिया के साथ बहुत बार हो चुका है। तो इसको हम बोलते हैं बायो पायरेसी। बायो पेटेंट मतलब लाइसेंस बनवाना और बायो पायरेसी मतलब आपके पेटेंट को चुरा के कोई और उसका फायदा उठा रहा है, तो उसको बोलते हैं बायो पायरेसी। देखो पायरेसी मतलब क्या होता है, देखो बायो पेटेंट्स जो होते हैं ना उसके वजह से बहुत फायदा होता है। अगर समझो आपने अपने नाम का पेटेंट बनवा लिया है कि हल्दी मेरा प्रोडक्ट है, तो अब उस हल्दी से रिलेटेड जो भी प्रोडक्ट्स बनेंगे उसके लिए आपको पैसा मिलेगा। मतलब किसी भी कंपनी को अगर हल्दी के ऊपर रिसर्च करनी है तो उसको पहले आपकी परमिशन लेनी पड़ेगी। तो पेटेंट्स का बहुत फायदा होता है। और सबसे पहला जो बायो पेटेंट है वो सूडोमोनास बैक्टीरिया के अगेंस्ट बनाया गया था, क्योंकि ये सूडोमोनास बैक्टीरिया ऑयल ऑयल खा लेते थे, अननेसेसरी ऑयल को इकट्ठा कर लेते थे और ऑयल डाइजेस्ट कर लेते थे। तो सॉइल के ऊपर का जो डिपॉजिटेड ऑयल है वो ये बैक्टीरिया खा लेते थे और हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती थी। अब सबसे इंपॉर्टेंट इशू आता है बायोपायरेसी। बायोपायरेसी मतलब क्या होता है? Pirates of the Caribbean sea तो आपने देखा ही होगा। पायरेट मतलब चोर, पायरेट मतलब क्या होते हैं? चोर। अब कुछ अच्छे चोर होते हैं, कुछ बुरे चोर होते हैं। अच्छे चोर मतलब क्या होते हैं? जो कुछ लोगों का चुरा के गरीबों में बांटते हैं, और बुरे चोर क्या होते हैं? जो सबका ही सामान चोरी करते हैं। तो बायोपायरेसी में क्या होता है कि आपका डिस्कवरी कोई और चुरा के लेके जाता है। जैसे इसका एक सिंपल एग्जाम्पल मैं अगर दूं आपको, तो अपने कंट्री का जो बासमती राइस है, ये बासमती राइस यूएस वालों ने हमसे चुरा लिया था। देखो इधर पे दिया है, बासमती राइस का पेटेंट हमसे यूएस वालों ने चुरा लिया और यूएस की एक कंपनी थी टेक्सास में, उन्होंने अपने नाम का वो राइस कर लिया टेक्समती और उनको पेटेंट मिल गया। लेकिन फिर इंडिया के कुछ लोगों ने, कुछ रिसर्चर्स ने कंप्लेन की, आ, ये सीएसआईआर के डिपार्टमेंट के लोगों ने कंप्लेन की तो यूएस गवर्नमेंट ने फिर से रीचेकिंग किया कि ये जो टेक्सास वालों ने पेटेंट लिया है ये करेक्ट है कि नहीं है। तो जब वापस से रीचेकिंग हुई तब पता चला कि ये लोग चीटर थे, तो हमको हमारा बासमती का पेटेंट वापस मिला। इंडियंस बहुत ट्यूबलाइट है, हमारी बत्ती बहुत लेट से जलती है। नीम जैसे प्लांट्स जिनका सालों सदियों सदियों से हमको यूजेस पता है, नीम, हल्दी, अदरक, इनके यूजेस हमको पता नहीं सैकड़ों सालों से पता है, तो हमने इसका कभी पेटेंट बनाया ही नहीं। लेकिन दूसरे कंट्री के लोग आके अपना प्रोडक्ट लेके चले गए और अपने नाम पे पेटेंट बनवा लिया। और जब अपना प्रोडक्ट कहीं और चला जाता है तो आपको फिर पैसा देना पड़ता है वो प्रोडक्ट यूज करने के लिए। मतलब आपके घर का नीम कोई और उसका लाइसेंस लेके बैठा है, तो अगर आप अपने घर के नीम का पत्ता तोड़ोगे तो आपको उस लाइसेंस वाले इंसान को पैसा देना पड़ेगा। इसीलिए पेटेंट बनाना बहुत जरूरी होता है। तो हमसे हमारा बायो पेटेंट नीम का भी छीन लिया गया था, लेकिन फिर वो भी हमको बहुत मेहनत करने के बाद वापस मिला। मतलब हर बार पैर पे कुल्हाड़ी मारने के बाद हमने अपना कदम उठाया है, हमारी बत्ती कभी जली ही नहीं। फिर ऐसे ही हमारे साथ हल्दी के साथ भी हुआ था। इंडिया के कुछ स्टूडेंट्स थे जो अमेरिका में जाके रिसर्च कर रहे थे, उन्होंने हमारा हल्दी का पेटेंट चुरा लिया। फिर इंडियन साइंटिस्ट की आंख खुली तो उन्होंने वापस फाइट बैक किया और फिर वापस हल्दी का पेटेंट वापस लिया। तो हमारी आंख हमेशा लेट से खुलती है और इसीलिए अब ये बहुत ज़रूरी हो गया है कि हर एक स्कूल, हर एक कॉलेज, हर एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में पेटेंट्स का इंपॉर्टेंस बच्चों को पढ़ाया जाए कि तुम्हारा अगर कोई प्रोडक्ट है, तुम्हारा अगर कोई इन्वेंशन है, तो इसकी इंफॉर्मेशन किसी और के साथ मत शेयर करो क्योंकि वो तुम्हारा है। जब तक वो पब्लिश नहीं हो जाता या पेटेंट नहीं हो जाता तब तक अपने प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन किसी को नहीं देने का, क्योंकि वो बायोपायरेसी कर सकता है और खुद के नाम का लाइसेंस बनवा सकता है। और इसके रिगार्डिंग बहुत स्ट्रिक्ट रूल्स है। ओके, तो इसी के साथ हमारा चैप्टर होता है खत्म। I know मैंने एंडिंग एंडिंग का पार्ट थोड़ा ज्यादा ओवरव्यू दिया है, लेकिन इसमें ज्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। आप रीड करोगे दो मार्क का ही क्वेश्चन आएगा, आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। एंडिंग एंडिंग के पार्ट्स आप क्वेश्चन बैंक में से भी पढ़ लोगे तो भी सफिशिएंट है। जो स्टार्टिंग का पार्ट है वो बहुत इंपॉर्टेंट था, तो वो मैंने अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। इसी तरीके से मैं कुछ और चैप्टर्स के आपके लिए one shot lecture लाने का सोच रही हूँ, ठीक है, अभी डिसाइड नहीं किया है, मैं सोच रही हूँ। डिपेंड करता है कि इस वीडियो पे हमें कैसा रिस्पॉन्स मिलेगा। अगर अच्छा रिस्पॉन्स मिला, ज्यादा से ज्यादा आपने इस वीडियो को शेयर किया, ज्यादा व्यूज आए, ज्यादा लाइक्स आए, तो शायद मैं ये नेक्स्ट शॉर्ट लेक्चर बनाने का ट्राई करूंगी, नहीं तो फिर मेरी मेहनत वेस्ट हो जाएगी, ठीक है। तो अगर आपको हेल्पफुल लगे ये वीडियो तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको नेक्स्ट कौन से चैप्टर का वन शॉट चाहिए, और साथ ही साथ जितना हो सके उतना अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, लाइक करो, कमेंट करके बताओ कौन से चैप्टर का वन शॉट चाहिए, और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। और इलेवेंथ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स के साथ भी ये चैनल शेयर करो, इलेवेंथ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स के साथ चैनल शेयर करो, क्योंकि फिजिक्स का पूरा फ्री पीडीएफ नोट्स हमने उनको अवेलेबल कर दिया है। तो अगर उनको फ्री नोट्स चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने बोलो और उनके साथ gyan lab चैनल शेयर करो, क्योंकि बायो का बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर्स मैं स्टार्ट करने वाली हूँ, ठीक है।
तो आई होप आपकी इससे मदद होगी, आपकी पढ़ाई अच्छे से चलेगी। बोर्ड्स के लिए जान लगा दो, जब तक बोर्ड नहीं हो जाएगा हम आपका साथ नहीं छोड़ेंगे। बस आप हमारे साथ बने रहिए, प्यार दिखाते रहिए और सपोर्ट करते रहिए। मिलते हैं जल्दी, बस पढ़ते रहो, पढ़ते रहो, पढ़ते रहो और सपोर्ट करते रहो। Thank you, stay tuned, please like, comment and share and see you soon. Bye bye.